Hello friends, this is Rajbala and welcome back to my YouTube channel Elina Makeover hashtag Rajbala. First of all, thank you so much for all my subscribers. जो मुझे सब्सक्राइब कर चुके हैं उनको बहुत बहुत thank you. और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरी जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँच पाएँ। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ, जैसे कि आपने टॉपिक को पढ़ ही लिया होगा कि अंडर थ्री हंड्रेड रुपीज़ में जो है वो कुर्तीज़ का आज मैं रिव्यू लेकर आई हूँ। हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना, अंडर थ्री हंड्रेड। इवन ये थ्री हंड्रेड की भी नहीं है, कुछ तो टू एट्टी फोर की है, कुछ टू नाइन्टी नाइन तक है, तो अंडर थ्री हंड्रेड ही है। कभी भी जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो हमारे दिमाग में आता है कि ये सिर्फ थ्री हंड्रेड की कुर्ती है तो क्या ये अच्छी होंगी। वैसे मैंने इनको परचेज़ ऐसे ही नहीं किया है। मेरी एक फ्रेंड ने मुझे बोला था कि राजबाला आप ये बताइए कि क्या ये कुर्तीज़ अच्छी हैं, ये जो मिलती हैं इसमें अमेज़ोन में या फ्लिपकार्ट पे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ख़रीद भी लेती हूँ और अगर अच्छा लगता है तो आप सबके साथ रिव्यू भी कर दूँगी, बता भी दूँगी कि कैसी है, उसकी क्वालिटी कैसी है। चलिए देखते हैं कि वो कुर्तीज़ हैं कौन कौन सी। जब हम अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे जब भी हम ये अंडर थ्री हंड्रेड रुपीज़ की जो कुर्तीज़ को जब हम सर्च करते हैं, बहुत सारे वैरायटी होती है, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, डिफरेंट कलर इसमें अवेलेबल हैं, बहुत सारे प्रिंट्स अवेलेबल हैं। अगर आप सर्च करेंगे ये कुर्तीज़ और आप देखेंगे इसका कलेक्शन बहुत ही प्यारा है, बहुत ही सुंदर है। उनमें से मैंने अपने लिए ये दो कुर्तीज़ परचेज़ की हैं। फर्स्ट ये है और सेकंड ये है। अब मैं एक एक करके आपको ये कुर्तीज़ को दिखाती हूँ कि इनका मटेरियल कैसा है, इनकी क्वालिटी कैसी है। तो ये फर्स्ट वाली कुर्ती देखिए, देखिए ये फर्स्ट वाली कुर्ती कुछ ऐसी है। इसको मैं पूरा खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। ये राउंड नेक है। सबसे पहले बात करते हैं इसकी क्वालिटी की। इसका जो मटेरियल है वो है क्रेप। क्रेप जो फैब्रिक होता है वो भी काफ़ी कंफर्टेबल होता है, लेकिन जो लोग कॉटन ही प्रेफर करते हैं वो शायद इनको इसको ना पहन पाएँ। लेकिन मुझे तो ये कुर्ती बहुत कंफर्टेबल लगी, मैं इसको पहन भी चुकी हूँ, इसको वॉश भी कर चुकी हूँ कई बार। तो इसका देखिए, इसका फैब्रिक क्रेप है, इसका जो नेक है वो राउंड है और इसमें बहुत ही प्यारा सा प्रिंट दिया हुआ है आगे, बहुत सुंदर। ये देखिए ऊपर, इसको अगर मैं और आपको नीचे करके दिखाऊं तो ये देखिए ये कुछ इस तरह का आता है। वो मैं साइड में अभी अपनी पिक भी दिखाऊंगी कि ये कैसा लग रहा है पहन के। इसकी स्लीव्स हैं, थ्री फोर्थ इसकी स्लीव्स हैं। पीछे से ये बिल्कुल प्लेन है, ब्लैक है। आगे इसका प्रिंट कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही सुंदर है। ये थी मेरी फर्स्ट कुर्ती। अब मैं आपको सेकंड कुर्ती दिखाती हूँ। सेकंड कुर्ती का जो कलर है, जो स्क्रीन पर उसमें नज़र आ रहा था वो कलर था कुछ फ्लोरल ग्रीन कलर का, पैरेट ग्रीन टाइप। लेकिन ये जो मुझे रिसीव हुआ है ये है येलो कलर, लेकिन ये कलर भी बहुत ही सुंदर है, बहुत प्यारा है। मटेरियल इसका भी वही है, क्रेप है। फैब्रिक आपको इस प्राइस में जितने भी कुर्ते मिलेंगे उनके सबके फैब्रिक आपको क्रेप ही मिलेंगे। इसका भी सेम राउंड नेक है, इसमें स्लीव्स में प्रिंट है, दोनों साइड प्रिंट दिया है। थ्री फोर्थ इसकी स्लीव्स है, इसमें कुछ ऐसा प्रिंट दिया हुआ है, ये देखिए। पीछे से ये भी बिल्कुल प्लेन है। लेकिन अब बात आती है इसमें इसके मटेरियल की। ये बिल्कुल भी शीयर नहीं है, शीयर मीन्स ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, तो आप जो भी इनर वेयर जो पहनोगे वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। तो आप बिल्कुल इसको ले सकते हैं अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल हैं या आप ऑफिस जाते हैं और आप अफोर्डेबल रेंज में बहुत अच्छी कुर्तीज़ देख रहे हैं, तो ये कुर्तीज़ में से आप कम से कम छः सात कुर्तीज़ ख़रीद लीजिए और डेली जो है उनको न्यू न्यू पहन कर जाइए। ये जो सारी कुर्तीज़ हैं जो मैंने परचेज़ की हैं, ये दोनों ही कुर्तीज़ बिल्कुल स्ट्रेट हैं और साइड स्लिट दिया हुआ है इनमें। आप चाहें तो इनको लेगिंग के साथ, प्लाजो के साथ, जीन्स के साथ, किसी के भी साथ आप इसको पेयर कर सकते हैं, वो बहुत ही अच्छी लगेगी। तो अगर आप सोच रहे थे पहले कि इस रेंज में क्या हमें अच्छी कुर्तीज़ मिल पाएंगी, तो हाँ डेफिनेटली ये परचेज़ आप कर सकते हैं। क्वालिटी बहुत अच्छी है, मटेरियल बहुत अच्छा है, शेयर बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इसको ईज़िली परचेज़ कर सकते हैं।